सो नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से Shyam Education world YouTube channel में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे Diploma Polytechnic Electronics Engineering के 2nd Semester के न्यू सिलेबस 2024-25 के बारे में। दोस्तों अगर आप Diploma Polytechnic Electronics Engineering के 2nd Semester के स्टूडेंट हैं तो आज का ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में आपको Diploma Polytechnic Electronics Engineering के 2nd Semester में bteup बोर्ड की तरफ से 2024-25 में सब्जेक्ट एंड सिलेबस के अकॉर्डिंग आए हुए लेटेस्ट अपडेट के बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूँ कि Diploma Polytechnic Electronics Engineering के 2nd Semester में टोटल आपको कितने सब्जेक्ट्स का स्टडी करना होगा, कौन कौन से नए सब्जेक्ट को इस बार शामिल किया गया है और कौन कौन से सब्जेक्ट आपको इस बार नहीं पढ़ना होगा और कौन कौन से सब्जेक्ट कितना इंपॉर्टेंट है, उन सब्जेक्ट की तैयारी कैसे करें ताकि आप अपने सेमेस्टर एग्जामिनेशन में एक बेहतर से बेहतर नंबर को गेन कर सकें, और कौन कौन से सब्जेक्ट का कितने कितने नंबर का Practical और वाइवा होता है, इन सारे सवालों का जवाब जानने के लिए बने रहिए वीडियो के एंड तक। बट आगे बढ़ने से पहले बोलना चाहेंगे, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों अगर आप Diploma Polytechnic Electronics Engineering के 2nd Semester के स्टूडेंट हैं या फिर electronics engineering के 2nd Semester में एडमिशन लेने वाले हैं तो आज का ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो आइए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको उससे पहले बताना चाहूँगा कि जो भी आपका ये Diploma Polytechnic का एग्जाम होता है वो सेमेस्टर वाइज कराया जाता है, अर्थात एक साल में आपका दो सेमेस्टर का एग्जाम होता है, वहीं आपका दो साल में पूरे चार सेमेस्टर का एग्जाम होता है और वहीं आपका पूरा तीन साल में टोटल छः सेमेस्टर का एग्जाम कराया जाता है। इसके बाद हम जानेंगे दोस्तों कि Diploma Polytechnic Electronics Engineering के 2nd Semester में टोटल आपको कितने सब्जेक्ट का स्टडी करना होगा। तो दोस्तों Diploma Polytechnic Electronics Engineering के 2nd Semester में टोटल आपको इस बार सिक्स सब्जेक्ट्स का स्टडी करना होगा, जिस सब्जेक्ट का नाम कुछ इस प्रकार दिया गया है, आप देख सकते हैं। इन सारे सब्जेक्ट में से कुछ सब्जेक्ट का रिटन एग्जाम होता है, कुछ का ओनली Practical होता है और कुछ सब्जेक्ट का Practical और रिटन दोनों कराए जाते हैं। तो आइए दोस्तों इन सारे सब्जेक्ट्स को एक एक करके देखते हैं, जिसमें नंबर वन पे जो हमारा सब्जेक्ट होने वाला है वो है अप्लाइड मैथमेटिक्स सेकंड। इसे हिंदी में अनुप्रयुक्त गणित सेकंड के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों जैसे आपने फर्स्ट सेमेस्टर में अप्लाइड मैथमेटिक्स फर्स्ट का स्टडी किया था, सेम उसी तरीके से इसमें भी आपको अप्लाइड मैथमेटिक्स सेकंड का स्टडी करना होगा। इसमें आपको ओनली रिटन एग्जाम होता है, इसमें कोई Practical वाइवा नहीं कराए जाते हैं। और दोस्तों ये सब्जेक्ट आपका काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से और आपके फ्यूचर के दृष्टिकोण से भी। और दोस्तों आपको अप्लाइड मैथमेटिक्स सेकंड का बुक सार्थक या एशियन पब्लिकेशन की लेनी है अगर आप अपने स्टडी को अच्छे तरीके से कंटिन्यू करना चाहते हैं तो। अदरवाइज अगर आपके पास ओल्ड बुक है तो आप उससे भी कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। इसके बाद Diploma Polytechnic Electronics Engineering के 2nd Semester के स्टूडेंट को नंबर टू पे जो सब्जेक्ट स्टडी करना होगा वो है अप्लाइड फिजिक्स सेकंड। इसे हिंदी में अनुप्रयुक्त भौतिकी सेकंड के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों जैसे कि आपने फर्स्ट सेमेस्टर में अप्लाइड फिजिक्स फर्स्ट का स्टडी किया था, सेम उसी तरीके से इसमें भी आपको अप्लाइड फिजिक्स सेकंड का स्टडी करना होगा। इसे शॉर्टकट में एपी सेकंड के नाम से भी जानते हैं। और ये सब्जेक्ट आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से और आपके फ्यूचर के दृष्टिकोण से भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट माना जाता है। अप्लाइड फिजिक्स सेकंड में आपका Practical, वाइवा और रिटन एग्जाम तीनों कराए जाते हैं, जिसमें पचास नंबर का इसमें आपका Practical और वाइवा होता है और पचास नंबर का इसमें आपका रिटन एग्जाम कराए जाते हैं। यानी कि टोटल आपका इसमें कुल मिलाकर एक्सटर्नल और इंटरनल हंड्रेड नंबर का एग्जाम कराए जाते हैं। और दोस्तों आपको अप्लाइड फिजिक्स सेकंड का भी बुक सार्थक या एशियन पब्लिकेशन की लेनी है अगर अपनी स्टडी को अच्छे तरीके से कंटिन्यू करना चाहते हैं तो। अदरवाइज अगर आपके पास ओल्ड बुक है तो आप उससे भी कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। इसके बाद Diploma Polytechnic Electronics Engineering के 2nd Semester के स्टूडेंट को नंबर तीन पे जो सब्जेक्ट स्टडी करना होगा वो है बेसिक्स ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। इसे शॉर्टकट में बीआईटी के नाम से भी जानते हैं। इसमें आपको क्या पढ़ना होता है, इसमें आपको कंप्यूटर से रिलेटेड बेसिक चीज़ों के बारे में पढ़ाया जाता है, जैसे M S Word, Excel, PowerPoint, M S Office इत्यादि कंप्यूटर से रिलेटेड बेसिक चीज़ों के बारे में आपको इसमें स्टडी कराया जाता है। और दोस्तों बीआईटी सब्जेक्ट आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से और आपके फ्यूचर के दृष्टिकोण से भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट माना जाता है। इसमें आपका ओनली Practical और वाइवा होता है, इसमें कोई रिटन एग्जाम नहीं कराया जाता है। और दोस्तों आपको इसकी बुक भी सार्थक या एशियन पब्लिकेशन की लेनी है अगर आप अपनी स्टडी को अच्छे तरीके से कंटिन्यू करना चाहते हैं तो। अदरवाइज अगर आपके पास ओल्ड बुक है तो आप उससे भी कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। इसके बाद Diploma Polytechnic Electronics Engineering के nd Semester के स्टूडेंट को नंबर चार पे जो सब्जेक्ट स्टडी करना होगा वो है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग फर्स्ट। इसे शॉर्टकट में डबल ई फर्स्ट के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों ये सब्जेक्ट आपके ब्रांच से रिलेटेड सब्जेक्ट है, इसलिए दोस्तों ये सब्जेक्ट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से और आपके फ्यूचर के दृष्टिकोण से भी। इसमें आपका Practical, वाइवा और रिटन एग्जाम तीनों कराए जाते हैं, जिसमें पचास नंबर का इसमें आपका Practical और वाइवा होता है और पचास नंबर का इसमें आपका रिटन एग्जाम कराए जाते हैं। यानी कि टोटल आपका इसमें कुल मिलाकर एक्सटर्नल और इंटरनल हंड्रेड नंबर का एग्जाम कराया जाता है। और दोस्तों आपको डबल ई फर्स्ट का भी बुक सार्थक या एशियन पब्लिकेशन की लेनी है अगर आप अपने स्टडी को अच्छे तरीके से कंटिन्यू करना चाहते हैं तो। अदरवाइज अगर आपके पास ओल्ड बुक है तो आप उससे भी कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। इसके बाद Diploma Polytechnic Electronics Engineering के nd Semester के स्टूडेंट को नंबर पाँच पे जो सब्जेक्ट स्टडी करना होगा वो है electronics कंपोनेंट एंड डिवाइस। इसे शॉर्टकट में ईसीडी के नाम से भी जानते हैं। इसमें आपको क्या पढ़ना होता है, इसमें आपको electronics के बेसिक चीज़ों के बारे में स्टडी कराया जाता है, जैसे कलर कोडिंग, बाइनरी नंबर इत्यादि electronics से रिलेटेड बेसिक चीज़ों के बारे में आपको इसमें स्टडी कराया जाता है, जो आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से और आपके फ्यूचर के दृष्टिकोण से भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट माना जाता है। और दोस्तों इस सीरीज सब्जेक्ट में आपका Practical, वाइवा और रिटन एग्जाम तीनों कराए जाते हैं, जिसमें पचास नंबर का इसमें आपका Practical और वाइवा होता है और पचास नंबर का इसमें आपका रिटन एग्जाम कराए जाते हैं। यानी कि टोटल आपका इसमें कुल मिलाकर एक्सटर्नल और इंटरनल हंड्रेड नंबर का एग्जाम कराया जाता है। और दोस्तों आपको इस सीडी का भी बुक सार्थक या एशियन पब्लिकेशन की लेनी है अगर आप अपने स्टडी को अच्छे तरीके से कंटिन्यू करना चाहते हैं तो। अदरवाइज अगर आपके पास ओल्ड बुक है तो आप उससे भी कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। इसके बाद Diploma Polytechnic Electronics Engineering के nd Semester के स्टूडेंट को नेक्स्ट और लास्ट सब्जेक्ट स्टडी करना होगा वो है जनरल वर्कशॉप प्रैक्टिस सेकंड। दोस्तों जैसे कि आपने फर्स्ट सेमेस्टर में जनरल वर्कशॉप प्रैक्टिस फर्स्ट को पढ़ा था, Practical दिया था, फाइल बनाया था और एग्जामदार आपके बाहर से आया था, सेम उसी तरीके से इसमें भी आपको Practical देना है, फाइल बनाना है और उसी के बेस पे आपको इसमें नंबर दिया जाता है। तो दोस्तों Diploma Polytechnic Electronics Engineering के nd Semester के न्यू सेशन दो हज़ार चौबीस पच्चीस में टोटल आपको सिक्स सब्जेक्ट का स्टडी करना होगा। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपको किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटेड किसी भी तरह का डाउट हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं रिप्लाई जरूर दूंगा। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि Diploma Polytechnic Electronics Engineering के nd Semester से रिलेटेड सिलेबस के बारे में वीडियो आपको यूजफुल लगी हो तो please like and subscribe this channel. Thanks for watching video. मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।